Hello friends, welcome to my channel. Friends, मैं आपके लिए हर बार नई नई इंटरेस्टिंग कहानियाँ लेकर के आती हूँ और आज हमारी कहानी है the hack driver. Friends, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। इसमें केवल दो कैरेक्टर्स हैं। एक है हमारा नरेटर जो कि एक लॉयर है और दूसरा है ओलिवर लुटकिंस। ये एक ऐसा पर्सन है जिसकी तलाश में हमारा राइटर उसके पीछे जाता है। चलिए आइए कहानी शुरू करते हैं। हमारा नरेटर एक यंग लॉयर है जो कि एक लॉ फर्म में काम करता है और उसकी ड्यूटी है कि उसे सम्मन्स देने होते हैं उन विटनेसेस को जो कि कोर्ट केस में रिक्वायर्ड होते हैं। मतलब कोर्ट केस चल रहा है और उसमें जो विटनेसेस हैं उनको सम्मन देने के लिए उसको भेजा जाता है हर, हमारे राइटर को। राइटर ने ग्रेजुएशन किया है ऑनर्स में, ऑनर्स के साथ लॉ में, और उसका सपना था कि वो प्रैक्टिस करेगा लॉ की, लेकिन उसके सारी उम्मीदों पर पानी फिर जाता है जबकि उसको कोई केस नहीं दिया जाता उस फर्म में, बल्कि उसको सिर्फ यही जिम्मेदारी दे दी जाती है कि आप जाइए और जो विटनेस हैं उनको सम्मन्स दे के आइए। और इस काम के लिए उसे बहुत ही डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ती है और बहुत ही डेंजरस काम है। और ये जो राइटर है वो इस काम को हेट करता है क्योंकि उसे शहर से दूर बहुत बुरे बुरे छोटे छोटे गाँव में और ऐसे भद्दे इलाकों में जाना पड़ता है जहाँ पे जाना कोई भी सभ्य आदमी पसंद नहीं करेगा। वो रह रह करके यही सोचता रहता है कि काश मैं वापस अपने गाँव चला जाऊँ या अपने शहर चला जाऊँ और वहाँ जा कर के अपना काम शुरू करूँ और एक लॉयर की तरह प्रैक्टिस करूँ। एक दिन उसकी फर्म उसे एक सम्मन देने के लिए काम सौंपती है जो कि ओलिवर लुटकिंस नाम के एक व्यक्ति को सम्मन देना है और वो न्यू मिलियन नाम की एक जगह पर रहता है। क्योंकि ये एक गाँव है इसलिए राइटर को इस बार अच्छा लग रहा है क्योंकि उसके दिमाग में जो राइट जो विलेजेस की इमेज बनी हुई है वो बहुत ही शांत, स्मॉल, ब्यूटीफुल विलेजेस की इमेज उसने बना रखी है। लेकिन जब वो वहाँ जाता है तो देखता है कि गाँव वैसा गाँव जैसा है ही नहीं जो उसने अपने सपनों में या अपने ख्यालों में सोचा था। ना वो फैले हुए खेत, ना वो सुंदरता, ना हरियाली। ये एक ऐसा ऐसा गाँव था जो टाउन होने की कगार पे है, यानी कि एक कस्बा सा बनने जा रहा है। गंदी गंदी काले रंग से पेंट हुई हुई या फिर मिट्टी के रंग से पेंट हुई हुई दुकानें हैं। उनमें से अधिकतर जो दुकानें हैं वो लकड़ी की बनी हुई हैं, जैसे कि वुडन शॉप्स होती हैं छोटी छोटी सी, उस तरह की शॉप्स हैं।
अब वो उन सड़कों पर देखता है कि सड़कों पर गड्ढे छोटी छोटी सड़कें टूटी फूटी सी सड़कें हैं, वो विलेज देख करके उसका मन खट्टा हो जाता है। लेकिन जब वो प्लेटफॉर्म पे उतर करके थोड़ा आगे बढ़ता है तो वहाँ उसे एक चीज़ अच्छी लगती है, वहाँ वो एक आदमी से मिलता है। ये आदमी बहुत चीयरफुल था और वो उससे बातचीत करता है। तो राइटर उसे बताता है कि वो सम्मन देने के लिए आया है ओलिवर लुटकिंस नाम के एक व्यक्ति को। तो वो जो व्यक्ति जो उसको मिलता है वो कहता है कि ओलिवर, ओहो, उसे पकड़ना तो बहुत मुश्किल है क्योंकि वो कभी एक जगह पर ठहरता ही नहीं है। मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ, आप एक काम कीजिए, मैं, मेरे पास एक हैक है, यानी एक कैरेज है जो हॉर्स कार्ट होती है, उसे हैक भी बोलते हैं। तो वो कवर्ड होती है एक केबिन जैसी। तो वो कहता है मेरे पास एक हैक है, आप चाहें तो उसे किराए पे ले सकते हैं, उससे मेरा भी काम हो जाएगा और मैं आपको भी सारा दिन हैक मिल जाएगी, तो आप आराम से उसको ढूंढ पाएंगे। अब राइटर तैयार हो जाता है। वो सोचता है कि चलो अच्छा है, ये आदमी अच्छा है, इससे बातचीत करते करते समय का पता भी नहीं चलेगा और जो मुझे जाने के लिए ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत थी या उसे ढूंढने में ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत पड़ती, वो काम भी मेरा पूरा हो जाएगा। ये सोच करके वो उसकी हैक को हायर कर लेता है। रास्ते में चलते चलते जो हैक driver है वो कहता है कि ये मेरी अपनी हैक है और मैं इसे हमेशा किराए पे देता रहता हूँ। तो बातचीत में वो लुटकिंस के बारे में बताता है कि ओलिवर जो है उसको पकड़ना बहुत मुश्किल है क्योंकि वो एक ऐसा पर्सन है जो हमेशा कुछ ना कुछ करता ही रहता है और यहाँ तक कि उसने मेरे से भी कुछ पैसे उधार लिए थे, लेकिन मैं आज तक उससे अपने पैसे ले नहीं पाया हूँ। अगर आप उसे पकड़ लें या उससे आपकी बात हो तो प्लीज़ आप मेरे पैसे उससे ज़रूर निकलवा दीजिएगा। लॉयर उसकी बातों को सुनकर के इम्प्रेस होता है क्योंकि वो ये फील करता है कि जो व्यक्ति है ये बहुत ही फ्रेंडली नेचर का है, बहुत ही खुल के बात करता है और उसे गांव के बारे में भी, गांव के लोगों के बारे में बहुत अच्छी जानकारी है क्योंकि रास्ते में पड़ने वाले हर थोड़े दूर पर एक मकान के बारे में वो उसको कुछ नई जानकारी देता था। वहाँ पे रास्ते में जो लोग उसको दिखाई देते थे उनके उनके बारे में भी वो सब कुछ बताता रहता था कि इसका व्यवहार ऐसा है, लो, लोगों का व्यवहार ऐसा होता है, छोटे गाँव में लोगों की सोच ऐसी होती है। इस तरह से इंटरेस्टिंग बातें करते करते वो दोनों ओलिवर को ढूंढने के लिए चलते रहते हैं। अब hack driver उसको कहता है कि हमें लुटकिन को ढूंढना पड़ेगा क्योंकि ओलिवर लुटकिन एक ऐसा पर्सन है जो एक जगह नहीं ठहरता। तो चलिए सबसे पहले वो कहता है कि फ्रिट्स की दुकान पे चलते हैं। फ्रिट्स की दुकान पर वो अक्सर वहाँ पे अपना टाइम पास करता है। जब वो फ्रिट्स की दुकान पे जाता है तो वहाँ पे ओलिवर नहीं मिलता है। वो कहता है कि शायद वो गुस्ताफ की बार्बर शॉप पे गया होगा। ये दोनों फिर अपनी हैक में सवार होते हैं और उस गुस्ताफ की बार्बर शॉप पे पहुंचते हैं, लेकिन वो बताता है कि अभी थोड़े ही देर पहले वो यहाँ पे था लेकिन वो निकल गया है, आप उसको जाकर के पूल रूम में ढूंढ लीजिए, हो सकता है वो पूल रूम में हो।
अब राइटर और hack driver दोनों की दोनों पूल रूम पहुँचते हैं और वहाँ पे जा कर के जब hack driver पूछताछ करता है ओलिवर के बारे में तो सब कहते हैं कि वो अभी थोड़ी देर पहले यहाँ था, लेकिन अभी दो मिनट पहले ही यहाँ से निकल गया। इस तरह घूमते घूमते वो पूरा गाँव घूमने लगते हैं और लंच का टाइम पहुँच जाता है। अब लंच टाइम पे वो सोचता है कि खाने की व्यवस्था किस तरह की जाए। तो जो driver है वो उसको कहता है कि आपको मैं सस्ता खाना दिलवा सकता हूँ दुकानों पर से, लेकिन अगर आप चाहें घर का बना हुआ शुद्ध खाना तो वो आप मेरे घर पर से ले सकते हैं। हो सकता है कि उसमें आपको दो पैसे एक्स्ट्रा लगें, लेकिन वो खाना बहुत बढ़िया और घर का बना हुआ अच्छा खाना होगा। मेरी वाइफ बहुत अच्छा खाना बनाती है। अब लॉयर सोचता है कि हो सकता है कि मुझे इसके घर पे खाना थोड़ा सा महँगा पड़े, लेकिन उसे वो व्यक्ति बहुत पसंद आ रहा था, इसलिए वो चाहता था कि चलो कोई बात नहीं, इसके भी दो पैसे अगर बन जाते हैं तो मुझे क्या प्रॉब्लम है, ये सोच करके वो उसके घर के खाने के लिए रेडी हो जाता है। तो driver, hack driver जो है वो अपने घर जाता है और वहाँ जा कर के अपनी वाइफ को खाना बनाने के लिए बोलता है और वो जल्दी से खाना बना के रेडी करके देती है और वो अपना लंच पैक करा करके और hack driver के और राइटर जो हैं वो दोनों निकल जाते हैं और एक जगह बैठ करके डूबते हुए सूरज को देख करके खाना खाने के लिए सोचते हैं। अब सूरज डूबने में अभी थोड़ी देर है, इसलिए वो लोग लंच करके आगे बढ़ने की सोचते हैं। तो hack driver उससे कहता है कि चलो एक काम करते हैं, यहाँ से थोड़ी दूर पर ओलिवर का घर है, चलो उसके घर पर चल के ढूंढते हैं। लेकिन उसकी मदर जो है वो बहुत ही खतरनाक औरत है। एक बार उसने मुझसे एक संदूक उतारने के लिए कहा था और जब वो संदूक उतार के मैंने रखा तो उसने वो मुझे ले मेरे पीछे गरम तवा लेके दौड़ी थी, ये कहकर कि तूने संदूक को बहुत आराम से क्यों नहीं रखा, अभी टूट गया होता तो। ये ये कह करके वो hack driver जो है वो हमारे राइटर को डरा देता है और कहता है कि आप एक काम करना, आप पीछे रहना और मैं उसकी मदर से बात करता हूँ क्योंकि वो बहुत ही खतरनाक है। अब जब वो ओलिवर के घर पे पहुँचते हैं तो उसकी मदर कह देती है कि नहीं, ओलिवर यहाँ नहीं है, मुझे उससे कोई मतलब भी नहीं है और तुम चले जाओ यहाँ से। ये कहकर के वो उन दोनों को मारने के लिए दौड़ती है। वो दोनों अपनी जान बचाकर बाहर भाग आते हैं। लेकिन hack driver जो है वो कहता है तुम यहीं ठहरो, मैं इसके घर के खिड़कियों में से झाँक कर देखता हूँ कि कहीं ये घर में छिपा हुआ तो नहीं है। ये सोच करके वो चारों तरफ से घर की खिड़की दरवाजों में से झाँक झाँक के देखते हैं, लेकिन ओलिवर कहीं दिखाई नहीं देता। अब शाम होने लगी थी और शाम की गाड़ी से हमारे राइटर को वापस लौटना था। तो राइटर उसको अलविदा कह के वापस आ जाता है और जब आके अपनी फर्म के जो चीफ हैं उनको बताता है कि मैं उसको सम्मन नहीं दे पाया क्योंकि वो मुझे सब जगह ढूँढने के बाद भी नहीं मिला, तो वो चीफ नाराज़ होते हैं और कहते हैं कि अगले ही दिन इस केस की हायरिंग है, तो प्लीज़ आप जाओ और दोबारा से जा कर के उसको ढूंढो और सम्मन उसको दे करके आओ। अब की बार वो बेमन से जाता तो है, लेकिन उसके साथ में चीफ एक ऐसे व्यक्ति को भेजते हैं जिन्होंने, जिसने एक बार ओलिवर के साथ कभी काम किया था और वो ओलिवर को बहुत अच्छे से जानता था। अब ये दोनों बंदे फिर से विलेज पहुँचते हैं, न्यू मिलियन विलेज में पहुँचते हैं। वहाँ पे जब ये ट्रेन से उतरने, ट्रेन धीमी गति से रुकने की तैयारी में होती है और ये ट्रेन के फुटरेस्ट पे खड़े होते हैं तो अचानक से प्लेटफॉर्म पे राइटर को एक व्यक्ति खड़ा हुआ दिखाई देता है जो एक लेडी के साथ खड़ा हुआ था। जब वो ध्यान से देखता है तो वो उसे पता चलता है कि ये वही hack driver है जिसने इसको पूरे गाँव में घुमाया था। तो ये अपने साथ वाले व्यक्ति को बताता है कि अरे देखो, ये व्यक्ति वही है hack driver जिसने मुझे बहुत हेल्प किया था, ये बहुत ही अच्छा बंदा है और इसने मुझे पूरे गाँव में मेरे साथ घूम करके मेरी हेल्प की थी ओलिवर को ढूँढने में। और ये जो उसके संग में लेडी खड़ी हुई है, ये ओलिवर की मदर है, ये बहुत ही डेंजरस लेडी है। जब वो दूसरा वाला व्यक्ति उससे कहता है अच्छा तुम्हें इस आदमी ने तुम्हारे को पूरा गाँव घुमाया था। हाँ हाँ क्यों नहीं, ये आदमी तो ज़रूर तुम्हें घुमाएगा क्योंकि ये खुद ही ओलिवर लुटकिंस है। अब जब ये राइटर सुनता है तो वो हैरान हो जाता है और उसे बड़ी हैरानी होती है कि मुझे इसका मतलब ओलिवर ने जानते बूझते हुए मुझे बेवकूफ़ बनाया और पूरे गाँव में घुमा दिया। अब प्लेटफॉर्म पे जब ट्रेन रुकती है, ये उतरते हैं और ये बंदा जब ओलिवर की तरफ़ बढ़ता है तो ओलिवर इसे देखकर बड़े ज़ोर से गर्म जोशी के साथ इसका स्वागत करता है और कहता है कि चलिए आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। आप एक काम कीजिएगा, मेरे एक पड़ोसी हैं जिनसे पिछली बार मिलना आपका रह गया था, वरना तो आप पूरे गाँव घूम ही लिए थे मेरी तलाश में और अब अब उनसे ज़रूर मिलेगा, वो आपको कॉफ़ी पे इनवाइट करना चाहते हैं। ये कह के उसने उस राइटर को ताना मारा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी कहानी the hack driver. इसमें जो hack driver है वही क्रिमिनल था या विटनेस था और ये एक बहुत ही शातिर आदमी है जिसने कि राइटर का पूरा टाइम खराब किया, उससे हैक अपना, अपनी हैक उसे किराए पर दे करके उससे पैसे भी वसूले, पूरा गाँव घुमाया और सबके बीच में उसका मजाक बना दिया। तो ये एक सरकाज्म से भरी हुई कहानी है। I hope friends आपको ये कहानी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर आप मेरी कहानियाँ पसंद करते हैं तो प्लीज़ इनको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।